साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से छमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूं पुरे देश को ये बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही इंक किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्व पुर्ण था क्रिशिए अर्तसास्त्रियों ने वर्या किनिकों ने प्रगज़िसल किसानों को ने भी उन्हें कुछी कानूनों के महत्वों को समझाने का भड़पुर प्रयास भी किया हम पूई विनम्रता से खूले मन्से उन्हें समझाते रहें हैं अनेक मध्यमों से व्यत्तिगत और सामुहिक बात्चीत भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोड़ कसर बाकिन नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरां ये विशेम मानिय सर्वोच न्याले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथियो मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सत्य मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्रह में इसी महिने में हम तीनों कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी आंदुलन रभ किसान साथियों से आगर कर रहा हूं आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुआत करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं